Good morning students. Multiple access topic के अंदर अब हम सब टॉपिक पढ़ रहे हैं C S M A, carrier sense multiple access. C S M A जो होता है वो तीन टाइप का है, CSMA और CSMA/CD और थर्ड है CSMA CA। ठीक है, ALOHA, C S M A, C S M A C D and C S M A C A, ये सभी Random Access टाइप के मेथड है, Random Access है, कंट्रोल्ड नहीं है, ये रैंडम है। तो प्रीवियस लेक्चर आप देख सकते हैं जिसमें हमने ALOHA डिस्कस किया था और Random Access क्या है, वो कैसे वर्क करता है। तो यहाँ हम उसी को आगे कंटिन्यू कर रहे हैं, CSMA carrier sense multiple access. नाम से पता लगा है Carrier Sense. देखिए कि हमने ये तो आपको पहले बता चुके हैं हम कि जो डिजिटल सिग्नल होता है उसका अपना कोई लेवल होता है। डिजिटल जो Data है, जिसके Data की बात कर रहे हैं, वो किस फॉर्म में होता है? ऐसा नहीं वो जीरो वन की फॉर्म में फ्लो कर रहा है, वो जो नोटेशन में जब लिखा जाता है तो जीरो वन की फॉर्म में लिखा जाता है, लेकिन एक्चुअली जब वो फ्लो करता है किसी भी मीडिया के थ्रू, गाइडेड मीडिया हो या अनगाइडेड मीडिया हो, जब वहाँ से ट्रांसमिट होता है, जब वो फ्लो करने का मतलब जो ट्रांसमिशन में होता है वो, तो ट्रांसमिशन वो कैसे कैसे प्रोपगेट करेगा, वो करेगा सिग्नल लेवल्स की फॉर्म में। और मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि डिजिटल सिग्नल का जीरो लेवल की, जब जीरो बिट की यदि हम बात करें, लो लेवल की हम बात करें, तो जीरो से लेके 1.5 वोल्ट तक का सिग्नल रिप्रेजेंट करता है उसको। और जब मैं वन की बात करूँगा तो 3.5 से 5 वोल्ट तक का सिग्नल रिप्रेजेंट करता है उसको। तो ये चीज़ें हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। अब Carrier Sense multiple access का मीनिंग ये है कि जब भी आ, कोई डिवाइस या कोई टर्मिनल ट्रांसमिशन शुरू करता है तो ट्रांसमिशन के टाइम वो लाइन पर access चेक करता है कि क्या लाइन पे इस टाइम कोई आ, कोई Data ट्रांसमिट तो नहीं हो रहा, समझ रहे हो? इसीलिए इसको बोल रहा है carrier sense multiple access. Means carrier को सेंस करके, ध्यान देना, Carrier को सेंस करके तब ट्रांसमिशन शुरू होगा। तो इसने यहाँ ए ने क्या किया, Carrier को सेंस करके Data ट्रांसमिट कर दिया। ये ट्रांसमिशन पूरा मतलब यहाँ से यहाँ तक प्रोपोगेट होने में टाइम लगेगा, आप जानते हो यहाँ से यहाँ तक होने में टाइम लगेगा। तो उस टाइम क्या किया, सी ने क्या किया, टी टू टाइम के ऊपर सी ने ये देखा कि चैनल खाली है और उस टाइम तक ये सी तक ये Data पहुंचा नहीं था, सी तक ये Data पहुंचा नहीं था। तो क्या इसने देखा कि चैनल खाली है, हाँ खाली है चैनल। तो उसके बाद क्या है, इसने ट्रांसमिशन शुरू कर दिया। ध्यान देना ये चीज़ कि जब इसने ट्रांसमिशन किया उस टाइम इसको यहाँ ट्रांसमिशन जब इसने शुरू किया इस जगह पे, तो उस टाइम इसको क्या मिला था, ये खाली मिला था, सॉरी बी का, बी ने जब ट्रांसमिशन टी वन टाइम पे बी ने ट्रांसमिशन शुरू किया तो इसको चैनल खाली मिला। चैनल खाली मिला तो उसने क्या किया, अपना ट्रांसमिशन शुरू कर दिया, अपना जो सिग्नल है, जो Data है, मॉड्यूलेटेड Data है, वो उसने भेज दिया। जब इसने वो मॉड्यूलेटेड Data सेंड कर दिया तो वहाँ रिसीविंग एंड के ऊपर देखिए क्या होगा, नहीं सॉरी, जब फिर क्या होगा, ये ट्रांसमिट हो गया यहाँ से। किसके लिए ट्रांसमिट हुआ था वो सेकेंडरी इशू है, वो अभी बात नहीं कर रहे हम कि किसने बी ने किसके लिए भेजा था, ये बात नहीं कर रहे अभी हम। अभी हम सिर्फ ये बात कर रहे हैं कि सी ने, टर्मिनल सी ने ये देखा कि टी टू टाइम पर उसके पास, उस सी टर्मिनल के आसपास कोई भी Data नहीं है, कोई भी Data किस, किसी ने ट्रांसमिट नहीं कर रखा, तो क्या है कि वो अपना सिग्नल ट्रांसमिट कर देगा। सिग्नल ट्रांसमिट ये करेगा टी टू टाइम पे, ये ऑलरेडी टी वन टाइम पे ट्रांसमिट कर चुका था, तो क्या होगा, यहाँ कोलिजन हो जाएगा इनका। किस टाइम पे कोलिजन होगा देखिए, इनका कोलिजन किस टाइम पे होगा, यहाँ से, यहाँ से इस टाइम पे देखिए, या इस टाइम पे कोलिजन हो जाएगा। सॉरी, ये, ये लाइन आप सीधी खींच लो, ये, ये टाइम इधर यहाँ के टाइम स्केल दिखा रहा है, तो ये टी थ्री टाइम पे इनका कोलिजन हो गया। दोबारा दो लाइन में एक्सप्लेन करता हूँ। बी ने टी वन टाइम पे देखा कि यहाँ आसपास कोई भी Carrier अवेलेबल नहीं है। Carrier Sense इसलिए बोला गया है क्योंकि Data कभी भी अनमॉड्यूलेटेड फॉर्म में ट्रांसमिट नहीं होता। जब भी Data को ट्रांसमिट किया जाता है Carrier के ऊपर उसको मॉड्यूलेट करके तब ट्रांसमिट किया जाता है। डिजिटल Data कभी भी ट्रांसमिट नहीं होता, ठीक है। डिजिटल Data को Carrier के साथ एनालॉग सिग्नल होता है Carrier, तो उसके ऊपर मॉड्यूलेट करके तब उसको ट्रांसमिट किया जाता है। तो जब बी टर्मिनल है उसने जब ट्रांसमिशन करना चाहा तो उसने ये देखा कि आसपास कोई भी लाइन खाली है, आसपास कोई भी Data उसको नहीं सेंस कर पाया, वो सेंस नहीं किया, तो इसने अपना ट्रांसमिशन शुरू कर दिया। ट्रांसमिशन शुरू किया तो क्या हुआ, ट्रांसमिशन स्टार्ट हो चुका और टाइम के साथ आगे बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, इधर भी आगे बढ़ रहा है। तो फिर क्या होगा, Carrier सी ने, टर्मिनल सी ने क्या देखा, टी टू टाइम पर देखा कि क्या लाइन खाली है, और इसको लाइन खाली दिखाई दी क्योंकि इसके इस तक Data बी का नहीं पहुंचा था टी टू टाइम तक। ध्यान से देखिए, टी टू टाइम तक, टी टू टाइम ये है, टी टू टाइम तक यहाँ पर आप देखिए कोई भी Data नहीं है सी के ऊपर, जो बी का ट्रांसमिट हुआ है वो Data यहाँ तक नहीं पहुंचा है अभी। तो क्या हुआ, ये टाइम इधर है, देखिए टाइम, टाइम जब आप देखोगे तो ऐसे ये टाइम है, तो यहाँ तक कोई Data नहीं पहुंचा था। इसका मतलब क्या है कि सी ने ये सोचा, सोचा ये वर्ड मैं एज ए पर्सन मान के कह रहा हूँ, सी ने ये पाया, सी ने ये पाया कि यहाँ इस टाइम कोई Carrier नहीं है, Carrier अवेलेबल नहीं है, इसका मतलब कोई Data, Data ट्रांसमिशन नहीं हो रहा, एटलीस्ट इसके आसपास तक तो नहीं हो रहा। तो इसने क्या किया, अपना Data ट्रांसमिट कर दिया। Data ट्रांसमिट तो कर दिया इसने, लेकिन क्या था कि इसकी ये भूल थी कि रास्ते में उस टाइम बी का Data आ ही रहा था, इधर से ये Data चला गया और उनका कोलिजन हो गया इस जगह पे। ये कोलिजन पॉइंट है, यहाँ इनका कोलिजन हो गया। तो ये कोलिजन इसका परसिस्ट करता है। अब देखिए ये कोलिजन कब तक होता रहेगा, जब तक कि इसका बी का पूरा फ्रेम कंप्लीट ना हो, पास कर जाए, और जब तक सी का पूरा पास ना कर जाए। यहाँ देखिए, यहाँ ये कुछ टाइम ड्यूरेशन ऐसा है जिसमें बी का Data सी तक नहीं पहुंचा था, और यहाँ कुछ ड्यूरेशन ऐसा है, ये देखिए बी, क्योंकि सिर्फ एक बिट नहीं होती ना, बहुत फ्रेम होता है, वो frame bit by bit transmit होता है। देखिए बिट बाय बिट ट्रांसमिट होगा, तो बिट बाय बिट ट्रांसमिट होगा तो कुछ टाइम लेगा, तो कुछ टाइम ऐसा हो, कुछ बिट्स ऐसी रह जाएंगी जो कोलिजन से बच गई, लेकिन हमारा फ्रेम तो डिस्ट्रॉय हो गया। तो ये यहाँ इस जगह पे देखिए, यहाँ आप देखेंगे कि बी का Data यहाँ तक है, कुछ आगे उस टाइम क्या था, सी यहाँ से निकल चुका था, सी का Data यहाँ से निकल चुका था, तो इसलिए ये कुछ ट्रांसमिशन प्रॉपरली हो पाया, लेकिन there is no use क्योंकि आपका फ्रेम तो डिस्ट्रॉय हो ही चुका है। ठीक है, तो ये है CSMA carrier sense multiple access. इसका बेसिक कंसेप्ट यही है कि जब भी कोई टर्मिनल ट्रांसमिशन शुरू करता है तो वो Carrier को सेंस करता है लाइन के ऊपर, चाहे वो गाइडेड मीडिया हो या अनगाइडेड मीडिया हो, वो Carrier को सेंस करता है। Carrier को सेंस करने का मतलब क्या है? Carrier को सेंस करने का मतलब ये है कि जो प्रोटोकॉल में Carrier डिफाइंड है, क्योंकि Carrier तो बहुत डिफरेंट फ्रीक्वेंसीज के होते हैं, टीवी ट्रांसमिशन के लिए अलग होंगे, रेडियो ट्रांसमिशन के लिए अलग होंगे, वायरलेस ट्रांसमिशन के लिए अलग होंगे, ठीक है, और एफएम ट्रांसमिशन के लिए अलग होंगे, Carrier डिफरेंट होते हैं। तो ये ये चेक करेगा, ऐसे तो दुनिया भर के Carrier सिग्नल आसपास घूम रहे हैं हमारे हमारे आसपास, लेकिन क्या है, ये चेक करेगा जो हमारे प्रोटोकॉल में जो Carrier फ्रीक्वेंसी अलाउड है, जो Carrier फ्रीक्वेंसी हम यूज़ कर रहे हैं हमारे प्रोटोकॉल के अंदर, क्या वो उस वो फ्रीक्वेंसी आसपास है क्या, उस फ्रीक्वेंसी का सिग्नल हमारी रेंज में है? जब इसको रेंज में नहीं नजर आया तो इसने ट्रांसमिट कर दिया, लेकिन वो क्या था कि उसकी रेंज में तो नहीं था, लेकिन क्या हुआ कि कुछ टाइम के बाद वो ऑन the way था और उसके बाद क्या है कि उनका कोलिजन हो गया। ठीक है, आशा करता हूँ समझ आ गया होगा। यदि आपको नहीं समझ आया तो आप मेरे से पूछ लेना, कमेंट में पूछ लेना, मैं फर्दर इसको एक्सप्लेन कर दूंगा। वनरेबल टाइम क्या होता है, देखिए वनरेबल टाइम देख बी का हम देखें या यहाँ देखिए ए ने को ट्रांसमिट किया तो बी ने क्या किया, यहाँ सेंस किया इसको, सी ने इसको यहाँ सेंस किया इस जगह पे जाके, और डी ने इसको यहाँ सेंस किया। तो वनरेबल टाइम कितना होता है, जितना प्रोपेगेशन टाइम होता है उतना उतना वनरेबल टाइम है। मीन्स यहाँ इस एक्सिस के ऊपर ये टाइम दिखाया जा रहा है, इस एक्सिस के ऊपर, इस एक्सिस के ऊपर ये टाइम दिखाया जा रहा है। तो आप ये देखिए जब तक जितना टाइम इस टाइम के ऊपर, इस टाइम पर ए ने ट्रांसमिट किया था और इस टाइम तक वो डी तक पहुंचा, तो जब तक Data ए से निकल के डी तक ना आ जाए, सपोज करो उसको डी तक पहुंचना है, ए ए से डी तक ना आ जाए, तब तक का वो टाइम वल्नरेबल टाइम है। उस बी, उस बीच में यदि किसी ने भी ट्रांसमिशन कर दिया, बी या सी ने किसी ने भी ट्रांसमिशन कर दिया, तो क्या होगा कि वो डिस्टॉर्ट हो जाएगा, वो कोलिजन हो जाएगा। डिस्टॉर्ट की बजाय मैं कोलिजन कहूँगा, कोलिजन हो जाएगा। Is it clear? तो यहाँ वल्नरेबल टाइम कितना है, जितना प्रोपेगेशन टाइम है उतना वल्नरेबल टाइम है। और जब हम ALOHA की बात कर रहे थे वहाँ प्रोपेगेशन टाइम की बात नहीं थी, वहाँ टाइम, वहाँ फ्रेम टाइम जितना था, ट्रांसमिशन फ्रेम का ट्रांसमिशन टाइम जितना था उतना टाइम टोटल था वल्नरेबल टाइम। Slotted ALOHA में double of transmission time of frame था वो प्योर ALOHA में था। लेकिन यहाँ पर हमने क्या किया, यहाँ सिस्टम ऐसा है कि फ्रेम टाइम इतना है, फ्रेम ट्रांसमिशन टाइम और प्रोपेगेशन टाइम इतना है, तो वो क्या हुआ कि आ, हमें ये फ़ायदा हुआ कि आ, हमारा वल्नरेबल टाइम कम हो गया। अब देखिए CSMA के अंदर आ, एक बार Data कोलाइड हो गया, Data कोलाइड होने के बाद दोबारा से यदि ट्रांसमिशन करना है तो उसके तीन तरीके हैं।
तीन तरीके हैं उसके। या जब भी कोई Data कोलाइड होने की बात मत करो आप, आप ये करो कि एक यूज़र ए है, यूज़र ए है, उसने, उसके पास फ्रेम रेडी हुआ और उसने लाइन को सेंस करके देखा क्या बिजी है, बिजी है, और वो लाइन बिजी आ रही है, देखो ये बिजी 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 बिजी। जैसे ही उसको लगेगा कि लाइन फ्री हो गई तभी वो ट्रांसमिट कर देगा। समझ गए? Carrier ए के पास फ्रेम रेडी हो गया, उसने सुना, सेंस किया, सुना का मतलब सेंस किया, और सेंस करने के बाद या जैसे ही सेंस किया उस टाइम यदि फ्री है तो उसी टाइम ट्रांसमिशन हो जाएगा, और यदि उस टाइम फ्री नहीं है तो जैसे ही वो फ्री होगी लाइन तभी वो ट्रांसमिशन हो जाएगा। दूसरा देखिए, यहाँ बिजी चल रही थी लाइन, नो, ये, ये पहला था परसिस्टेंट, वन परसिस्टेंट मीन्स जैसे ही खाली होगी तभी हंड्रेड परसेंट चांस है कि वो ट्रांसमिट होगा ही होगा, खाली मिलते ही ट्रांसमिट होगा। जब, जब तक बिजी चल रही है तब तक ठीक है, खाली मिलते ही ट्रांसमिट होगा। उस नेक्स्ट है, उसने सेंस किया, ए ने सेंस किया, उसको बिजी मिली, बिजी मिलके उसके बाद वो लगातार उसको सेंस नहीं करेगा, कंटिन्यूसली सेंस नहीं करेगा उसको, वो बीच बीच में आके सेंस करेगा। एक बार सेंस किया, फिर उसके बाद वेट किया, फिर सेंस किया, फिर वेट किया, रेंडमली वेट करेगा, रेंडमली दो, फिर, फिर वेट किया, फिर उसको खाली मिल गई तो उसने ट्रांसमिट कर दिया। ठीक है, उसके बाद क्या है, नेक्स्ट है पी परसिस्टेंट। यहाँ क्या था, खाली मिलते ही ट्रांसमिशन होगा। यहाँ क्या है कि नॉन परसिस्टेंट है, ये कंटिन्यूअसली चेक नहीं करेगा, कंटिन्यूअसली चेक नहीं करेगा। परसिस्ट का मतलब जो हमेशा प्रेजेंट हो उसको परसिस्टेंट बोलते हैं। तो यहाँ ये हमेशा चेक नहीं कर रहा है इसको, वो रेंडमली चेक कर रहा है, कभी भी आके चेक कर रहा है, जब उसको खाली मिल गया भेज देगा। नॉन परसिस्टेंट। अब ये है कि चेक करेगा, busy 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 continuously check कर रहे हैं। यहाँ आके उसको ये पता लगा खाली हो गया, लाइन खाली हो गई, लेकिन ये कोई प्रोबेबिलिटी नहीं है हंड्रेड परसेंट, पूरी वन प्रोबेबिलिटी नहीं है कि ये उस टाइम ट्रांसमिट कर ही देगा। इसका रीज़न बताता हूँ क्या है। सपोज करो <clears throat> जब ये लाइन बिजी चल रही है उस टाइम ए भी चेक कर रहा है इसको चैनल को, बी भी चेक कर रहा है, दोनों चेक कर रहे हैं। ए ने यहाँ से चेक करना शुरू किया था, बी ने इस जगह से चेक करना शुरू किया, दोनों को ये मिला कि ये चैनल बिजी चल रहा है। <clears throat> यदि मैं वन परसिस्टेंट की बात करूँ तो ए और बी दोनों को ही इस जगह पे आके ये लगेगा कि चैनल खाली होगा और दोनों इकट्ठे ट्रांसमिट कर देंगे, कोलिजन होगा ही होगा, कोलिजन हंड्रेड परसेंट होगा।
ठीक है, तो उसके बाद क्या किया, यहाँ पर क्या किया कि बिजी चल रहा था, चल रहा था, फिर एक क्या होगा, जैसे ही फ्री होगा, कोई एक पर्टिकुलर प्रोबेबिलिटी है, वो एक डिवाइस की प्रोबेबिलिटी कुछ होगी, कितनी प्रोबेबिलिटी है कि वो ट्रांसमिशन कर सके। हंड्रेड परसेंट प्रोबेबिलिटी नहीं है, वन प्रोबेबिलिटी को वन मैक्सिमम होती है, आपको पता होगा प्रोबेबिलिटी वन मैक्सिमम होती है, तो कोई वन प्रोबेबिलिटी नहीं है कि यहाँ खाली मिलते डाटा ट्रांसमिट हो जाए। यदि वन प्रोबेबिलिटी होती तो ये वन प्रोबेबिलिटी है यहाँ पे, यहाँ ए और बी ने दोनों ट्रांसमिट कर दिया तो उसके बाद क्या होगा, कोलिजन होगा ही होगा। यहाँ क्या होगा कि जो प्रोबेबिलिटी होगी वो ए के लिए अलग होगी और बी के लिए प्रोबेबिलिटी अलग होगी और दोनों की सेम नहीं होगी। ठीक है, तो ए की प्रोबेबिलिटी कुछ है, बी की प्रोबेबिलिटी कुछ है, इसका मतलब क्या है कि ए और बी एक साथ ट्रांसमिट कर दें, इसकी पॉसिबिलिटी बहुत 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 कम है। यहाँ तो ये था कि दोनों का डाटा यदि भी इन बिटवीन रेडी हो गया जब तक ये बिजी है तो यहाँ ट्रांसमिशन दोनों करेंगे ही करेंगे, और करेंगे तो कोलिजन होगा ही होगा, हंड्रेड परसेंट होगा। लेकिन यहाँ ऐसा नहीं है, यहाँ खाली होने के बाद दोनों वेट करेंगे कुछ टाइम के लिए, कुछ प्रोबेबिलिटी जो उनकी है वो किसी की हो सकता है पॉइंट एट हो, किसी की हो सकता है पॉइंट सेवन हो, तो इनकी प्रोबेबिलिटी जो है वो डिफरेंट है डाटा ट्रांसमिट करने की। खाली लाइन मिलने के बाद जब भी वो लाइन को चेक करेंगे तो उसके बाद पॉसिबिलिटी बहुत कम है, पॉसिबिलिटी नहीं, प्रोबेबिलिटी बहुत डिफरेंट है, दोनों की प्रोबेबिलिटी डिफरेंट है, तो इसका मतलब ये चांस बहुत कम है कि दोनों सेम टाइम पर ट्रांसमिशन करेंगे। ये तो मैंने दो का एग्जांपल दिया, तीन भी हो सकते, चार भी हो सकते, पांच भी हो सकते। एक सिस्टम में यदि हंड्रेड डिवाइसेज हैं तो हो सकता है एक टाइम में पांच का डाटा एक साथ रेडी हो। ठीक है, तो पी परसिस्टेंट की जब हम बात करेंगे तो क्या है कि वहाँ कोलिजन के चांस कम हो जाएंगे। देखिए ये दिखा रखा है, यदि वन परसिस्टेंट की बात करें, चैनल है, बिजी जा रहा है, फिर चेक करेगा चैनल खाली है नहीं है, तो फिर चेक कर, चेक बिजी जा रहा है तो दोबारा चेक करेगा, और यदि आइडल है तो डाटा ट्रांसमिट कर देगा। अब है नॉन परसिस्टेंट, चैनल बिजी है, बिजी है तो वेट करे, कंटिन्यूसली चेक नहीं करता रहेगा। यहाँ देखो कंटिन्यूसली चेक कर रहा है, यहाँ कंटिन्यूसली चेक नहीं करेगा, यहाँ वेट करेगा कुछ देर के लिए, वेट करेगा, फिर उसके बाद दोबारा से उसको चेक करेगा, फ्री है नहीं, बिजी मिल गया, दोबारा से वेट करेगा, कुछ कुछ देर के लिए वेट करेगा, फिर दोबारा चेक करेगा। जैसे आप किसी के घर जाते हो और आप डोर पर बेल बजाते हो, फिर वेट करते हो कोई बाहर आया नहीं आया, फिर कुछ टाइम पीरियड तक आपने वेट किया, फिर दोबारा बेल किया आपने, फिर वेट किया, आप कंटिन्यूसली बेल नहीं बजाते रहते वहाँ, ठीक है, तो वेट करोगे आप बीच में। तो इस तरीके से यहाँ देखो यदि आइडल मिल गया ट्रांसमिट कर देगा। देखिए यहाँ चैनल चैनल बिजी है यदि तो वो चेक करेगा, कंटिन्यूसली चेक करते हैं। आइडल यदि है, आइडल है तो जो प्रोबेबिलिटी आउटकम क्या है उसकी प्रोबेबिलिटी, यदि उसकी आउटकम जो उसकी प्रोबेबिलिटी है that is less than और इक्वल टू पी तो वो ट्रांसमिट कर देगा। यदि क्या है कि पी, पी एक प्रोबेबिलिटी है तो यदि वो नहीं अचीव हो हुई तो वेट ए स्लॉट, एक स्लॉट तक के लिए वेट करेगा, फिर उसके बाद दोबारा से चेक करेगा चैनल बिजी है या आइडल है। आइडल है तो दोबारा से वो प्रोसीजर, और बिजी है तो उसका जो दोबारा use back off process, back off process जो मैंने आपको बताया था कि कितने टाइम के बाद उसको दोबारा से री, री चेक करना है, तो वो प्रोसीजर वो फॉलो किया जाएगा। CSMA/CD एक स्टेप आगे है इससे, CSMA/CD एक स्टेप आगे है CSMA से। Carrier sense multiple access with collision detection. Collision जो होगा, जो मैंने पिछले Carrier CSMA के अंदर आपको बताया था, कोलिजन हो गया तो कोलिजन जो होगा उसको पहले ही भेजने के बाद उसके अंदर CSMA के क्या था, भेजा, पता ही नहीं लगा कि कोलिजन हो गया नहीं होगा, वो वेट करता रहेगा। कितनी देर तक वेट करता रहेगा, जितना उसका प्रोपेगेशन टाइम था, मैक्सिमम टाइम था, उसका डबल, जैसे मैंने ALOHA में बताया था, जिस जितना उसका टाइम था उसका डबल वेट करेगा, क्योंकि वहाँ से एक्नॉलेजमेंट जब तक जाने में और आने में जितना टाइम नहीं लगेगा उतने टाइम तक वो वेट करेगा, उसके बाद वो दोबारा ट्राई करेगा। तो इसका मीनिंग क्या हुआ कि बीच में टाइम वेस्ट हो रहा है। तो क्या है कि हम, हमारा Data हमने भेज दिया, उसके बाद क्या तरीका है कि ये पता लग जाए कि रास्ते में एक्सीडेंट तो नहीं हो गया, वो तरीका हमने लगाया, वो मेथड लगाया है हमने। और उसके लिए हमने क्या किया है कि देखिए ये टी वन टाइम पे इसने Data भेजा ए ने, और क्या हुआ कि यहाँ पर टी टू टाइम पर Data भेजा आ, आ, ये सी का, सी का देखिए, सी का जो Data था उसके साथ इसका कोलिजन हो गया। सी ने अपना Data भेजा था, देखिए रेड कलर से जो दिखाया जा रहा है वो टी टू टाइम पर, टी टू टाइम पर सी ने अपना Data भेजा, ए ने अपना Data भेजा टी वन टाइम पे, टी टू टाइम पे सी ने Data भेजा। तो क्या होगा कि कोलिजन हो गया। कोलिजन होने के बाद सी को टी थ्री टाइम पे पता लग गया कि कोलिजन हो गया। अब देखिए कोलिजन का पता कैसे चलता है, कैसे पता लगेगा, कैसे सी और ए को पता लगेगा कि कोलिजन हो गया।
कोलिजन जिसके नज़दीक होगा उसको पहले पता लगेगा कि कोलिजन हो गया। कोलिजन यदि इसके नज़दीक हुआ इसको पहले पता लगेगा और इसके नज़दीक हुआ तो इसको पहले पता लगेगा। देखिए ये डिस्टेंस वाली बात है। आ, हम जब चलते हैं तो हम गाड़ी में चलते हैं तो किलोमीटर पर आवर में चलते हैं, और जब ये Data ट्रांसमिट होता है ये लाइट की स्पीड से होता है, तो इसकी जो ट्रांसमिशन होता है वो थ्री लाख किलोमीटर पर थ्री लाख किलोमीटर पर सेकंड होता है। तो चाहे आपका टाइम पीरियड मिली सेकंड और माइक्रो सेकंड्स के अंदर आ गया डिस्टेंस को देखते हुए, लेकिन स्टिल जो नज़दीक है उसको जल्दी पता लगेगा, जिस जो दूर है उसको लेट पता लगेगा। ठीक है, अब पता कैसे चलता है वो देखिए। आपने स्पार्किंग होती हुई देखी है दो वायर की, कभी इलेक्ट्रिक स्पार्किंग होती देखी होगी शायद आपने। जब आप कभी गीज़र वगैरह ऑन करते हो तो वहाँ भी इलेक्ट्रिकल स्विच के अंदर स्पार्किंग होती है। तो जब भी कोई दो सिग्नल, दो लेवल, दो डिफरेंट लेवल इलेक्ट्रिसिटी के जब कोलाइड करते हैं तो वहाँ स्पार्किंग होती है। तो जब आप गीज़र ऑन करते हो तब क्या है, न्यूट्रल और फेज़ को तब आप कोलाइड कर रहे हो, मिला रहे हो, तो स्पार्किंग होती है। ठीक है, स्पार्किंग जहाँ कनेक्शन लूज होता है वहाँ भी स्पार्किंग होती है। जहाँ स्पार्किंग होती है वहाँ सर्ज वोल्टेजेस होती हैं, सर्ज वोल्टेज पीक्स होते हैं। ठीक है, सर्ज का मतलब क्या है, हाई, तो वोल्टेज नहीं सॉरी करंट, वहाँ सर्ज करंट्स होते हैं। जब भी जहाँ स्पार्किंग होगी वहाँ हाई करंट फ्लो कर रहा होगा, जहाँ स्पार्किंग होगी वहाँ हाई करंट फ्लो करेगा, तो वहाँ क्या होगा, हाई करंट होगा जहाँ कोलिजन होगा। तो सेम वे, वो तो मैं 220 वोल्ट या 440 वोल्ट की बात कर रहा था, अभी इलेक्ट्रिकल की बात कर रहा था। तो अब लेकिन जब आप डिजिटल सिग्नल की बात करते हैं तो यहाँ जो कोलिजन होगा, इसके अंदर भी जो कोलिजन होगा, तो एक ये सिग्नल गया और एक ये सिग्नल आया। जब ये सिग्नल यहाँ पे आगे कोलाइड करेंगे तो डिफरेंट सिग्नल जब यहाँ कोलाइड कर रहे हैं तो यहाँ सर्ज करंट्स आएंगे। सर्ज का मतलब क्या होता है, जो एकदम से पीक्स आती हैं, ये ऐसे करंट है, एकदम से ऐसे पीक आ गई, इसलिए सर्ज होती हैं। ठीक है, कुछ कुछ तो ऐसे चलती है, लेकिन कभी कभी ये ऐसी आ जाती है पीक, तो ये सर्ज होती हैं। तो सर्ज करंट करंट की पीक आएंगी कुछ, और जैसे ये क्या होगा, जैसे ये एकदम से करंट बढ़ा, तो एकदम से करंट बढ़ा तो इसको सेंस करने के लिए सी वेट कर रहा है और ए भी वेट कर रहा है, क्या मेरे Data का कोलिजन तो नहीं हो गया। इसको यदि मैं बुक की लैंग्वेज में बोलूं तो ये ये बोला जाता है A and C listens the line after transmitting their data. Data को ट्रांसमिट करने के बाद वो सुनते रहते हैं, उसको सुनते रहते हैं का मतलब वो सेंस करते रहते हैं कि क्या हमारे सिग्नल का कोलिजन तो नहीं हो गया। देखिए Carrier Sense अलग कंसेप्ट है और कोलिजन डिटेक्शन अलग कंसेप्ट है। Carrier Sense तो तब काम आता है जब इसने ट्रांसमिशन शुरू किया, उस टाइम आपकी लाइन खाली थी क्या, खाली मिली इसको। जब सी ने ट्रांसमिशन शुरू किया तो इसके आसपास की लाइन भी खाली थी, इसने भी भेज दिया अपना Data. कोलिजन डिटेक्शन जो होता है वो होता है सर्ज करंट को सर्च चेक करके, एकदम से तो पीक आई करंट के अंदर उसको चेक करके तब इसको पता लगता है सी को और ए को भी कि कोलिजन हो चुका। जैसे ही कोलिजन हुआ तो उसके बाद ये अपना अगला प्रोसेस शुरू कर देंगे, आगे की जो इनको सिग्नल ट्रांसमिट करना है, दोबारा रीट्रांसमिट करना है उसको, उसका ये प्रोसेस स्टार्ट कर देंगे। यहाँ वो टाइम आपका सेव हो गया जो टाइम आपको लगा था वेट करने में एक्नॉलेजमेंट के, और एक्नॉलेजमेंट नहीं आया तो फिर आपको आपने Data दोबारा सेंड करना था, तो यहाँ वो टाइम आपका सेव हो गया। आपको पहले ही पता लग गया कि आपका Data कोलाइड हो चुका है, आपका Data नष्ट हो चुका है, ख़त्म हो चुका है। अब देखिए कि यहाँ वल्नरेबल कोलिजन और अबॉर्शन, कोलिजन कोलिजन कैसे होगा और अबॉर्शन कैसे होगा, अबॉर्ट Data अबॉर्ट कैसे होगा। ये देखिए सी ने सी ने यहाँ Data देखा कि अब उसका कोलिजन हो गया, और इधर क्या हुआ कि ए को पता लग गया यहाँ पे Data उसका कोलाइड हो चुका है, कोलिजन हो चुका है। तो क्या है कि ए को डिटेक्ट किया हुआ और तो उसने अपना आगे ट्रांसमिशन अबॉर्ट कर दिया, आगे ट्रांसमिशन नहीं करेगा वो अपना। और ऐसी जैसे ही इसको पता लगा कि आ, मेरी आ, कुछ बिट्स का कोलिजन हो गया है, तो वो उसको आ, अपना रिमेनिंग जो ट्रांसमिशन था उसको अबॉर्ट कर देगा। सपोज करो इसने सी ने तब तक दो बिट भेजी हैं और ए उस टाइम फोर्टीन बिट भेज चुका है आउट ऑफ सिक्सटीन, सिक्सटीन इसके पास थी, सिक्सटीन इसके पास है, ठीक है, दोनों के पास सिक्सटीन थी। ये फोर्टीन भेज चुका है, ये टू भेज चुका है। तभी इसको सी को पता लगा कि मेरा तो कोलिजन हो गया, और इसको पता लगा ए को कि मेरा कोलिजन हो गया, तब तक ये 14 भेज चुका था। तो स्टिल क्या होगा कि ये उसी टाइम अपना ट्रांसमिशन अबॉर्ट कर देगा और ये भी उसी लेवल पे अपना ट्रांसमिशन अबॉर्ट कर देगा। तो वो जो टाइम था वो सेव हो गया। अब दोबारा से अपना ये प्रोसेस इनिशिएट कर सकते हैं। ये एक न्यूमेरिकल है, ये देख सकते हैं आप। CSMA/CD का फ्रेम फ्लो डायग्राम क्या होगा, यहाँ क्या होगा, स्टेशन के पास एक फ्रेम है, वो स्टार्ट करेगा, के अभी ज़ीरो है, स्टार्ट कर दिया उसने। Apply one of the persistent method, कोई भी परसिस्टेंट मेथड यूज़ करेंगे, वो वन परसिस्टेंट करेंगे या नॉन परसिस्टेंट करेंगे या पी परसिस्टेंट करेंगे, कोई भी मेथड यूज़ करेंगे। उसके बाद ट्रांसमिशन के लिए एलिजिबल है तो भेज देगा आगे। उसके बाद ट्रांसमिशन डन और कोलिजन डिटेक्टेड, ट्रांसमिशन यदि हो गया तो अच्छी बात है, ट्रांसमिशन यदि हो गया तो अच्छी बात है, यदि कोलिजन हो गया तब प्रॉब्लम है। यदि कोलिजन यदि कोलिजन हो गया तो क्या होगा, यस, तो क्या है, collision detected, collision detected detect हुआ नहीं हुआ तो सक्सेसफुल होगा। यदि कोलिजन डिटेक्ट हो गया तो क्या होगा, आगे send a jamming signal, jamming signal होगा, उसको जो ट्रांसमिशन अभी है वो उसको अबॉर्ट कर देंगे। उसके बाद एक चांस और बढ़ाएंगे, जैसे के is equal zero था यहाँ पे, ये एक ऐसे चांस और बढ़ाएंगे और उसके बाद क्या है कि क्या मैक्सिमम चांस हो गए, तो इस तरीके से ये चलता रहेगा। ठीक है, अब ये ट्रांसमिशन यदि नहीं हुआ, ये ये एक है यहाँ पे ट्रांसमिशन नहीं हुआ, यदि ट्रांसमिशन नहीं हुआ तो ट्रांसमिट करो, ठीक है, और चेक करो कि क्या कोलिजन हो गया क्या। ये इसका फ्लो डायग्राम है, चेक कर लेना इसको, कोई डाउट हो तो पूछ लेना। देखिए ये जो मैं बता रहा था ना कि एनर्जी लेवल, एनर्जी क्या होता है, वोल्टेज इनटू करंट एनर्जी होता है। तो मैंने कहा था करंट इंक्रीज हो जाएगा एकदम से, करंट इंक्रीज हो जाएगा, इसका मतलब क्या हुआ, करंट इंक्रीज हुआ तो क्या होगा, V into I is equal to power होता है, पावर को फिर टाइम से मल्टीप्लाई कर देंगे तो एनर्जी आ जाता है। तो आप यहाँ देखिए फ्रेम का ट्रांसमिशन नॉर्मल है तो ये है, और यदि जहाँ कोलिजन होगा तो वहाँ हाई लेवल होगा एकदम से। तो इसी चीज़ को ये एक्चुअल में लेवल है, लेवल ऑफ सिग्नल। तो ये एक्चुअल में इस सिग्नल के लेवल को सेंस करते हैं जो स्टेशंस हैं, और जहां उनको लग, लगा है, लगता है कि जो हमारा नॉर्मल लेवल है एनर्जी का उससे हाई लेवल लाइन में शो हो रहा है, तो वो क्या होगा कि कोलिजन डिटेक्ट होगा और वो अपना जो रिक्वायर्ड एक्शन है वो लेंगे। ये लेक्चर मैं यहीं ख़त्म करता हूँ। हमने इस लेक्चर में पढ़ा CSMA and CSMA CD with collision detection. Next lecture में हम करेंगे CSMA CA, या आप ये कह सकते हो CSMA with collision avoidance. Thank you very much.